सड़क दुर्घटना में खींवसर थाने के पांच पुलिसकर्मियों की मौत। प्रधानमंत्री मोदी की रैली में जा रहा था खींवसर थाने का जाब्ता। नागौर जिले के खींवसर थाने के पांच पुलिसकर्मियों की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई, जबकि दो पुलिसकर्मी घायल हो गए, जिन्हें नागौर के जेएलएन अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका उपचार चल रहा है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार झुंझुनू में आज होने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सभा में सुरक्षा के लिए नागौर के खींवसर थाने का जाब्ता कार में सवार होकर आज तड़के झुंझुनू जा रहा था। इस दौरान राष्ट्रीय राजमार्ग अट्ठावन पर चूरू जिले के कानूता व खाबयाना के बीच पुलिसकर्मियों की कार सड़क पर ट्रोले से टकरा गई, जिसमें पांच पुलिसकर्मियों की मौत हो गई, जबकि दो पुलिसकर्मी घायल हो गए। घायल होने वालों में एक कांस्टेबल सुखराम व दूसरा हेड कांस्टेबल सुखराम शामिल है, जिनका नागौर के जेएलएन अस्पताल में उपचार चल रहा है। पुलिस का कहना है कि पुलिसकर्मियों को ले जा रही कार सामने से आ रहे ट्रक से भिड़ी है, जिससे हादसा हुआ है। पुलिस वाहन खड़े ट्रोले से टकराया, पांच की मौत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की झुंझुनू में होने वाली सभा में ड्यूटी पर जा रहे सात पुलिसकर्मियों की गाड़ी हाईवे पर ट्रोले से टकरा गई। हादसे में पांच पुलिसकर्मियों की मौत हो गई। हादसा चूरू के सुजानगढ़ सदर थाना इलाके में हुआ। हादसे में नागौर जिले के खींवसर थाना के पुलिसकर्मी रामचंद्र, कुंभाराम, थानाराम, लक्ष्मण सिंह और सुरेश की मौत हो गई, जबकि कांस्टेबल सुखराम और हेड कांस्टेबल सुखराम घायल हो गए। घायलों को नागौर के जेएलएन अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
आज सुबह एक दुखद घटना हुई है, जिसमें नागौर जिले के पुलिसकर्मी, जिसमें से छह लोग खींवसर थाने के थे, एक महिला थाने के थे, वो लोग वीआईपी ड्यूटी में, वीवीआईपी ड्यूटी में, प्रधानमंत्री जी की ड्यूटी में झुंझुनू जा रहे थे। सुबह तकरीबन साढ़े पाँच से छः बजे के बीच की बात है। सामने अचानक नील गाय आ जाने के कारण एक ट्रक से इनका एक्सीडेंट हुआ, जिसमें ऑन द स्पॉट पांच लोगों की डेथ हुई और दो घायल थे, जिनको तुरंत हमने रेफर किया नागौर के लिए। मौके पर एसपी साहब नागौर, एडिशनल एसपी साहब नागौर, सीओ जायल और मैं स्वयं सीओ सुजानगढ़ उपस्थित हैं और हम लोग जो मृतक हैं उनकी डेड बॉडी को नागौर शिफ्ट कर रहे हैं। पोस्टमार्टम नागौर करवाया जाएगा और जो दो घायल हैं उनमें से भी एक की अभी हाल ही में अभी सूचना मिली है, एक का और निधन हुआ है और एक जो घायल है उनको जोधपुर रेफर किया गया है।